और बड़ी खबर आ रही है सागर धंकर हत्याकान में बड़ी खबर है सुशील पहलवान को लेकर क्राइम ब्रांच हर्दवार पहुची है हत्या के बाद हर्दवार में छुपा था सुशील कुमार हर्दवार में ही सुशील ने मुबाइल पैका था और अब जाज़ पर्टाल के लिए पुलिस उसे हर्दवार लेकर पहुंच गई है रोमान उल्लाखान हमारे सायोगी अमारे साथ जड़ गए हैं रोमान दरसल हर्दवार में छिपा था क्या पुलिस को इस बात कि आशंका है क्या ये लगता है पुलिस को कि हर्दबार में बहुत कुछ ऐसा मिल सकता है जिससे जो आरोप हैं सुशिल पर उसे साबित किया जा सकता है देगे बिल्कुल सुशिल के खुलाफ काफी पुक्ता सबूत पुलिस के पास हैं सुचिल के दोस्तों के मोबाइल से मिलेवे वीडियो उसके अंदर मौजूद है और साथी साथ पुलिस के पास जो वहाँ पर लोग मौजूद थे जिसमें दोस्चिल के करीबी है उनके लिखित इकबालिया बेयान भी है जिसमें नोंने बताया कि सुचिल कुमारी सत्याकाड में शामिल था लेकिन सबसे महत्पूर्ण बात ये है कि पता चला कि सुचिल कुमार ने इसकी योजना काफी पहले से बनाई थी और उसके लिए उसका मोबाईल एक एहम कड़ी हो सकता है जो कि इस चीज़ को साबित कर सके सुचिल कुमार ने पूछता थे में बताया कि वो वारदात के बाद अगले तिन सुबा सबसे पहले हरीदवार गया था वहां से फिर वो रिशिकेश किया था सुचिल ने ये भी बताया कि उसने अपना मोबाईल हरीदवार में डम किया था साथ ही साथ वारदात के समय जो कपड़े पहने वे थे सुचिल कुमार ने कपड़ों में हरीदवार गयता है से बताय जा रहा और वहां पर उसने कपड़े भी डम किये थे पुलिस को अब वारदात में इस्तिमाल किये गए कपड़े बरामत करने हैं क्योंकि उन कपड़ों की फोरंसिक जाच से साफ हो जाएगा कि उस पर सागर का खून लगा हुआ है या नहीं सुशिल कुमार हरी दोवार से रिशी केज गया रिशी केज से फिर मुझफरन अगर आया यहां से हरियना गया हरियन से पंजाब गया तो तमाम चीजों को वेरिफाई करना और सबसे मेदपूर्ण है सुशिल कुमार के वारदात के समय पहने गए कपड़े और उसका मोबाइल बरामत करना जो की सुशिल कुमार का दावा है कि उसने हरी दुआर में कहीं फेका था ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए आपका